नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूं सभी लोग बढ़िया होंगे। जैसे कि मैंने आपको बताया था एसएससी जीडी का नोटिफिकेशन आ गया, मतलब वैकेंसी जो है उसकी वो लिंक भी एक्टिवेट हो गई है और आप अपना फॉर्म भी अप्लाई कर सकते हैं। तो इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आपको फॉर्म कैसे अप्लाई करना है। अगर आपने पहले से कभी रजिस्ट्रेशन किया है तो उसी फॉर्म को कैसे दोबारा से भरना है, ठीक है। अगर आपने अभी तक रजिस्ट्रेशन नहीं किया है, एसएससी का कोई भी फॉर्म नहीं भरा है, तो नया रजिस्ट्रेशन कैसे करना है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, साथ में बेल आइकन प्रेस कर दीजिए। फ्रेंड्स, जो आज 17 जुलाई है, आज से फॉर्म भरना स्टार्ट हो चुका है। 31 अगस्त लास्ट डेट है। उसके बाद जो ओबीसी की फ़ीस है वो सौ रुपये है, एससी एसटी की फ़ीस कोई फ़ीस नहीं है, फीमेल की कोई फ़ीस नहीं है। 18 साल से 23 साल तक की यहाँ पर एज जो है जिनकी है वो यहाँ पर बच्चे फॉर्म भर सकते हैं और जो एलिजिबिलिटी है वो क्लास टेंथ है। चलिए तो फॉर्म कैसे भरना है, नीचे चलते हैं और यहाँ पर क्लिक here link activate हो गई है, वहाँ पर दिया गया है, वहाँ पर आपको क्लिक करना है, ठीक है। अप्लाई ऑनलाइन क्लिक here, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद कुछ इस तरीके से खुलेगा। यहाँ पर लिखा हुआ है स्टाफ सिलेक्शन कमीशन। यहाँ पर देखिए notice, admit card, apply, answer की सब कुछ यहाँ पर आपको मिल जाएगा इसी वेबसाइट पर, ठीक है। अब आपको क्या करना है, ठीक है, अब आपको कोई नया फॉर्म भरना है। नया फॉर्म भरने के लिए आपको नया रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। नया रजिस्ट्रेशन करने के लिए यहाँ पर आप देख सकते हैं न्यू यूजर रजिस्ट्रेशन नाउ पर क्लिक करना है। अगर अभी तक आपने कोई पहले एसएससी का फॉर्म भरा है, माना SSC C H S L, SSC C G L, stenographer, SSC GD का तो यही है, ठीक है। अगर कोई भी एसएससी के अंतर्गत आपने कभी भी फॉर्म भरा है तो आपको पूरा फॉर्म भरने की ज़रूरत नहीं है। आपको क्या करना है, अपना यूजर आईडी रजिस्ट्रेशन नंबर, ठीक है, जिससे यहाँ पर आपको रजिस्ट्रेशन नंबर अपना डालना है और आपका जो पासवर्ड था वो पासवर्ड डालना है और आपका जो पहले फॉर्म भरा गया था वो ओपन हो जाएगा। उसी में आपको आगे फ़ोटो लगाना, सिग्नेचर और आगे की डिटेल है वो आपको भरनी है। अगर अभी तक आपने कोई फॉर्म नहीं भरा है तो सीधे आपको न्यू यूजर रजिस्टर नाउ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद कुछ इस तरीके से आएगा। यहाँ पर बेसिक डिटेल आपको भरनी है, बेसिक डिटेल, उसके बाद additional and content contact detail, उसके बाद फोटो एंड सिग्नेचर लास्ट में आपको लगाना है, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे पहले यहाँ पर आपको क्या करना है, डू यू हैव आधार, आपके पास आधार है, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। आप सभी के पास आधार होगा। यहाँ पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको अपना आधार नंबर डाल देना है, ठीक है। जैसे कि मैं यहाँ पर रैंडमली ऐसे ही डालता हूँ, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर आधार नंबर डाल दिया। उसी आधार नंबर को जो ऊपर डाला उसी आधार नंबर को नीचे यहाँ पर वेरीफाई करना है। वेरीफाई करने के लिए वही आधार नंबर नीचे डाल देना है। नीचे डालने के बाद यहाँ पर देखिए जब आधार नंबर मैच हो जाएगा तो यहाँ पर लिख कर आ जाएगा, ठीक है। ये रेड वाला लिख कर नहीं आएगा, ठीक है, आपको सेम डालना है। उसके बाद यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना है टाइप ऑफ आईडी। तो यहाँ पर आपको आधार, जो आधार नंबर है वो सिलेक्ट करना है। ऊपर आपने कर लिया तो इसकी ज़रूरत नहीं है। उसके नीचे आना है, आपको नेम अपना डालना है, ठीक है। आपका जो भी नाम है वो यहाँ पर आपको अपना नाम डाल देना है। नाम डालने के बाद नीचे आना है, उसी नाम को यहाँ पर वेरीफाई करना है। उसके बाद यहाँ पर चेंज नेम, अगर आपका कोई नाम संशोधन हुआ है तो यस कर सकते हैं, नहीं हुआ तो आपको नो रखना है। उसके बाद फादर्स नेम डालना है, फादर्स नेम को कंफर्म करना है, मतलब दो बार डालना है। मदर्स नेम डालना है, मदर का नाम दो बार वेरीफाई करने के लिए दो बार डालना है, कंफर्म करना है। उसके नीचे आपको अपनी डीओबी डाल लेनी है, जिस तरीके से आपकी डीओबी है वो यहाँ पर आपको डाल देना है। उसके बाद डीओबी को दो बार डालना है, वेरीफाई करना है।
एजुकेशन बोर्ड आपका यूपी बोर्ड है या फिर कोई सा भी जो बोर्ड है वो आपको बोर्ड यहाँ पर सेलेक्ट करना है और सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पर कर देना है क्लिक। क्लिक करने के बाद नीचे जाना है, उसी बोर्ड को फिर से सेलेक्ट करना है, उसी बोर्ड को फिर से यहाँ पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद नीचे जाना है, आपके क्लास टेंथ का जो रोल नंबर है वो रोल नंबर यहाँ पर डाल देना है। रोल नंबर डालने के बाद नीचे जाना है, रोल नंबर को दोबारा से डालना है क्लास टेंथ वाला। उसके बाद आपने क्लास टेंथ कौन सी सन में किया है, ठीक है, वो सन डाल देनी है। उसके बाद यहाँ पर उसी को कन्फर्म करना है, दो बार सन डाल देनी है। आप मेल हैं फीमेल, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद नीचे कन्फर्म करना है। कन्फर्म करने के बाद लेवल ऑफ एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, मतलब आप इस समय किसमें है, मतलब आपने इंटर कर लिया या फिर आप डिप्लोमा ग्रेजुएशन जो भी कर रहे हैं वो यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना है। सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर डाल देना है। मोबाइल नंबर डालने के बाद दो बार वेरीफाई करना है मोबाइल नंबर। आपको अपनी ईमेल आईडी डालनी है, उसी ईमेल आईडी को दोबारा फिर से डालना है। उसके बाद यहाँ पर स्टेट, आपको अपना स्टेट है वो सिलेक्ट करना है, जैसे कि उत्तर प्रदेश मैंने यहाँ पर सिलेक्ट कर दिया है। अब यहाँ पर आपको क्या करना है, सेव करना है। सेव पर क्लिक करने के बाद कुछ इस तरीके से दिखेगा, जिसमें आपको एक रजिस्ट्रेशन नंबर मिल जाएगा और आपकी जो डिटेल भरी हुई है वो सेव हो जाएगी। इसी रजिस्ट्रेशन नंबर के बाद दूसरा चरण आएगा। दूसरे चरण में आपको क्या करना है, एडिशनल कंटेंट डिटेल्स आपको भरनी है। चलिए अब आपकी ईमेल आईडी, जो आपने ईमेल आईडी डाली थी या आपने मोबाइल नंबर जो ईमेल आईडी डाला था उस पर एक ओटीपी जाएगा, उस ओटीपी को डालना है। ओटीपी डालने के बाद यहाँ पर ईमेल पर आपके लिए एक पासवर्ड भेजा जाएगा, उस पासवर्ड को आपको चेंज करना है। कैसे करना है चलिए बताते हैं। जैसे ही आप पासवर्ड को चेंज कर लेंगे ईमेल द्वारा तो आपको इस तरीके से आएगी additional and content content details. यहाँ पर आपको इस तरीके से ओबीसी सेलेक्ट करना है। अगर आप जनरल से जनरल, एसटी हैं तो एसटी, एससी हैं तो एससी। उसके बाद आपको क्या करना है, नेशनैलिटी में आपको इंडियन करना है। उसके बाद आपके शरीर पर कोई भी चिन्ह है, मोल है, मतलब कोई भी उस चिन्ह को यहाँ पर भर देना है। उसके बाद आपको नीचे आना है। नीचे आने के बाद यहाँ पर आपको नो कर देना है। उसके बाद नीचे आना है। नीचे आने के बाद आपको जो सर्टिफिकेट नंबर है वो नंबर यहाँ पर आपको डाल देना है। आपको आप, आपका जो एड्रेस है वो उस एड्रेस को डाल देना है। कुछ डिटेल इस तरीके से आएगी, चलिए दिखाते हैं। जब आपका रजिस्ट्रेशन हो जाएगा तो कुछ इस तरीके से दिखेगा, ठीक है। और आपने जो नाम आपने डाला है वो आपका नाम यहाँ पर शो होने लगेगा। इसके बाद आपको करना क्या है, नीचे आप देख सकते हैं एसएससी की सारी वैकेंसी यहाँ पर दिखाई देगा, लेकिन आपको सबसे मतलब नहीं है, आपको मतलब है इससे कांस्टेबल जीडी, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के लिए इस पर क्लिक करते हैं, फिर देखते हैं आपको नीचे आना और अप्लाई पे आपको क्लिक करना है। अप्लाई पे क्लिक करने के आपने रजिस्ट्रेशन किया था जिसमें सारी डिटेल भरी थी वो डिटेल यहाँ पर शो हो जाएगी, ठीक है। आपका नाम आ जाएगा, आपकी जितनी भी सारी डिटेल थी वो डिटेल यहाँ पर आ जाएगी। चलिए देखते हैं फ्रेंड्स, आपको इसी तरीके से नीचे आना है, जो डिटेल यहाँ पर नहीं भरी है वो यहाँ पर आपको भरना है। अब आपको सबसे पहले सेंटर सेलेक्ट करना है, जैसे कि मैंने यहाँ पर बरेली सेलेक्ट किया, सेंटर दो आपको क्या करना है, इसी तरीके से आपके जो नज़दीक पड़ता है उसे आप सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। सिलेक्ट करने के बाद नीचे आना है आपको और नीचे यहाँ पर उत्तर प्रदेश आपको आपका जो भी डिस्ट्रिक्ट है मतलब स्टेट है वो आपको सिलेक्ट करना है। उसके बाद आपका जो डिस्ट्रिक्ट है उस डिस्ट्रिक्ट को सिलेक्ट करना है, ठीक है। जैसे कि मैंने यहाँ पर सिलेक्ट कर दिया है, डिस्ट्रिक्ट भी मैंने यहाँ पर सिलेक्ट कर दिया है। उसके बाद यहाँ पर देखिए नीचे आना है आपको, इसको कन्फर्म करना है दो बार। यहाँ पर हर चीज़ दो बार पड़ती है, ठीक है, कन्फर्म करने के लिए। तो मैंने यहाँ पर कन्फर्म कर दिया है दो बार। उसके बाद नीचे आना है और यहाँ पर लिखा हुआ है Have you migrate from the state UT of origin, तो यहाँ पर आपको क्या करना है, अपने हिसाब से येस या नो कर देना है। उसके बाद नीचे आना है, ये सब भरने के बाद नीचे सबसे नीचे जब आएंगे आपको यहाँ पर preference of post for C A P F, यहाँ पर आपको नंबर देना है, ठीक है। आपको जो जो पसंद है उसके हिसाब से आपको नंबर देना है। नीचे आपको अपनी एजुकेशन जो है वो आपको भर देनी है। उसके बाद ये क्लास जो, जो एजुकेशन लास्ट एजुकेशन है, जैसे कि आपने ट्वेल्थ किया है, ट्वेल्थ की डिटेल यहाँ पर आपको भर देनी है। अगर आप बीए कर रहे हैं तो बीए की डिटेल भर देनी है, बीएससी कर रहे हैं तो बीएससी की, या फिर आपको डिप्लोमा कर रहे हैं तो डिप्लोमा की यहाँ पर डिटेल भर देनी है। भरने के बाद यहाँ पर आपको सिग्नेचर और फोटो अपलोड कर देना है। अपलोड करने के बाद डीओबी डाल देना है, फोटो पर डेट पड़ी होनी चाहिए। उसके बाद यहाँ पर सबमिट कर देना है। ये लास्ट प्रोसेस था। इसके बाद आपका फॉर्म कंप्लीट हो जाएगा। अगर आप एससी एसटी के अंतर्गत आते हैं तो आपको फीस भरने की ज़रूरत नहीं है, आपकी प्रिंट निकल जाएगी। अगर आप ओबीसी या जनरल कैटेगरी से हैं तो आपको सौ रुपये पे करना पड़ेगा, उसके बाद आपकी प्रिंट निकल जाएगी। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.